इस्राइल को बड़ा जटका लगा है नेतन याहू का गुरूर टूट गया है क्योंकि इस्राइल जिसे हमास और हिजबल्ला के खिलाप सबसे बड़ी दिवार कहता है उसको नसरल्ला के लड़ाकों ने जटके में खत्म कर दी हिजबल्ला का दावा है कि उसने इस्राइल के आईरन डूम को एक जटके में फोड़ दिया है नसरल्ला के लड़ाकों ने इस्राइल के आईरन डूम के दो सिस्टम तबाख कर दियें एक आईरन डूम की कीमत 100 मिलियन डूलर है हिंदुस्तान की करिंसी में बात करें तो करीब 800 करोड मतलब हिजबल्ला ने एक जटके में इस्राइल के 1600 करोड रुपे तबाख कर दिये हिजबल्ला का कहना है कि उसने उत्तरे इस्राइल के कबरी में उसकी बंबारी ने बड़ी तबाही मचाई यहीं पर आईरन डूम सिस्टम तैनाथ था यह बात पश्चुमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर पूरी तरह से चुप्पी साथ रखी है हमास के रॉकट को रोकने वाला आईरन डूम इस वक्त संकट में हर हमले का मूत और जवाब देने की धमकी देने वाले नेतन याहु ने आईरन डूम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है हाला कि ये तो तैय है कि इस हमले ने इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये है क्योंकि यही वो सुरक्चा कवच है जिसके बलबूते इसराइल अपने लोगों की हिफाज़त करता है उसकी सीमा में आने वाले रॉकेट और मिज़ाइल को इसराइल अपने इसी मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है साथ अक्तूबर को भी जब हमास ने करीब पांच हजार रॉकेट से हमला किया तो आईरन डूम ने बड़ी तादाद में रॉकेट मार के रायत है हजबुला जानता है के रॉकेट इसराइल पर बेऊसर साबित होते हैं इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिज़ाइलों का साहारा लिया है वो तोप से भी गुलाबारी कर रहा है हजबुला लगातार इसराइल के लिए सरदर्द बना हुआ है पहले भी इसने एंटी टैंक मिज़ाइल सिस्टम से इसराइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाए और अब उसके निशाने पर आईरन डूम सिस्टम आ गया है इससे पहले जब जब फिलिस्तिनी संगठन हमास ने रॉकेट से हमला किया है आईरन डूम का सक्सेस रेट 95 प्रतिशत से उपर रहा है यानि हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आईरन डूम की मिज़ाइल फायर की गई तो उसने 90 से ज़ादा रॉकेट को आस्मान में ही रोक दिया इसी वज़ा से इस एर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी ये जलिन्सकी की डिमांड लिस्ट में भी आ गया आईरन डूम चार किलोमेटर से लेकर सतर किलोमेटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है ये मिज़ाइल को भी रोक सकता है ये रोकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है इसराइल की ये हालत देख कर कह सकते है कि इन हमलों को रोकने के लिए आइरन डूम फेल्ड साबित हुआ है और इस्तमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है क्योंकि एक लाक रुपे की कीमत वाले रॉकेट या तूप के गोले को रोकने के लिए इस से दो मिजाइल फायर की जाती है जिनकी कीमत रेंज के हिसाब से सत्तर लाक से करोड रुपे हो सकती है यानि एक रॉकेट जिसकी कीमत एक लाक रुपे भी नहीं उसको रोकने के लिए इस हत्यार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है अब खुद आइरन डूम पर हमले ने बता दिया है कि नेतन याहू का कोई डिफेंस सिस्टम पखता नहीं है दुनिया के सबसे बेहतरीन एर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आइरन डूम पर अटाक के खबर में इसराइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है ये नेतन याहू के लिए भी बहुत बड़ा जटका है लेकिन सवाल है कि अब नेतन याहू इन हमलों का जवाब कैसे देंगे हजबुल्ला के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज्यादा टेंशन में है गाजा और इसराइल की बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्व युद्ध के एपिसेंटर में तपदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकतें सबसे ज्यादा फेक्र में डूबी हुई है पहले हैं इसराइल के प्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन ज्याहू और दूसरे हैं अमेरिका के राश्च्रपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटर लगाता रेड लाइन को पार करता जा रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है हमास से ढ़ाई महीने से जारी जंग और हिजबुल्ला के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉइड ऑस्टेन इसराइल पहुँच गए यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इसराइल के साथ है हालाकि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर हिजबुल्ला के तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इसराइल का साथ देंगे यहां नही हुछ एक तरफ हमास गाजा पट्टे में इसराइली सेना को कड़ी टक्कर दे रहा है दूसरी तरफ लेपनान बॉर्डर पर हिजबुल्ला लगातार फाइरिंग कर रहा है ऐसे में सवाल है कि इसराइल के लिए अगला खत्रा कौन सा आने वाला है ये बात नेतन याहू अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जा लेकिन युद्ट तो उसे खुद लड़ना होगा मोर्चे पर उसके ही सेनिकों को तैनात होना होगा इसलिए हिजबल्ला की तरफ से हमले तेज होने के बाद नेतन याहू ने अपना वार्ट ट्राइंगल तयार कर लिया है नेतन याहू के वार्ट ट्राइंगल में सबसे बड़ा कौना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन याहू के वार्ट ट्राइंगल में दूसरा बड़ा कौना लिबनान में हिजबल्ला का अंत है जबकि नेतन याहू के वार्ट ट्राइंगल का तीसरा सबसे खतरना कौना है सीरिया जहां पर इसराइल की एर फोर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगा या देश इसराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इसराइल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खत्रा मानता है। यही वज़ा है कि इसराइल साल के बारा महीने, महीने के तीस दिन और दिन के चौबीस घंटे युद्ध के मोड में रहता है। उसकी सैनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं, दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकनना रहती हैं। अपने आस्मान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इसराइल के पास चार लेयर में डिफेंस सिस्टम हैं। पहला है आइरन डोम जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमेटर के दाएरे में रोक सकता है। मिड सेगमेंट में दूसरा है डिविड स्लिंग सिस्टम जो 200 किलोमेटर की रेंज तक मिजाईल या विमान का दुश्मन बन जाता है। एरो टू एर डिफेंस सिस्टम इसकी रेंज भी 200 किलोमेटर तक है लेकिन ये डिविड स्लिंग के मुकाबले में ज्यादा उंचाए पर जाकर आस्मानी टागेट को मार गिरा सकता है। और चौथा है एरो ट्री जो ठाई किलोमेटर से भी आगे के टागेट को खत्म करता है। और अब यही एर डिफेंस सिस्टम इसराइल का बिलिस्टिक मिजाईल को मार गिराने वाली गैरेंटी बन चुका है। अपने चार लेर डिफेंस के चलते ही नेतन याहू का जोज हमेशा हाई होता है। बर्बादी भी बढ़ती जाएगी। फिलिस्टीन के स्वास्त मंत्राले की माने तो युद में अब तक 19,400 फिलिस्टीनियों की मौत हो चुकी है। दूसरी तरफ इसराइल के 139 सेनिकों की जान चली गई है। बर्बादी और तबाही के ये आपड़े तब है जब इसराइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है। अगर हिजबुल्ला से भी आरपार की लड़ाई हुई और इसराइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तैह है के बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी। झाल ऐसे कहाई ज्यादा खुबुल्ला से लड़ाई है।